Hello friends, welcome to Teacher's Empire. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू को, जो कि इंपॉर्टेंट होंगे अपकमिंग सभी एग्जाम्स के लिए, जहां भी इंग्लिश लिटरेचर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्पेशली टीजीटी और पीजीटी के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, who remark where there is leisure for friction there is a little grief, यानी ऐसा किसने कहा था? ऑप्शन है आपके पास स्पेंसर, ड्राइडन, अल्बर्ट और जॉनसन। तो जो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी डॉक्टर जॉनसन ने कहा था where there is a leisure for friction there is a little grief. अगर बात की जाए ऑप्शन नंबर डी यानी डॉक्टर जॉनसन की, तो ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? अगस्टन एज से। अगर मैं बात करूँ इनके पहले वर्क की, तो ये जो इनका पहला वर्क था वो था डिक्शनरी, जो कि इंग्लिश लिटरेचर की या इंग्लिश की पहली डिक्शनरी भी मानी जाती है, जो कि 1655 में आई थी। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि डॉक्टर जॉनसन की बायोग्राफी को किसने लिखा था और उस बायोग्राफी का नाम क्या था। अब मैं बात करता हूँ ऑप्शन नंबर सी यानी एल्बर्ट की, तो एल्बर्ट का पूरा नाम है एडवर्ड एल्बर्ट। तो जो एडवर्ड एल्बर्ट हैं ये बहुत ही फेमस क्रिटिक माने जाते हैं। इन्होंने जॉफ्री चौसर को मॉर्निंग स्टार ऑफ रिनेसा कहा था। अगर बात की जाए ऑप्शन नंबर ए यानी एडमंड स्पेंसर की, जो कि जाने जाते हैं अपने बहुत ही फेमस वर्क फेयरी क्वीन के लिए। आप मुझे फेयरी क्वीन का जॉनर भी कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये पोइट्री है, पोएम है या ड्रामा है, ट्रेजेडी है या एक एलिजी है या एपिक है, ये क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आपको इनके आंसर चाहिए जो क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ, तो आप मेरी पिछली वीडियोस को देखना ना भूलें, उनमें आपको इन सभी क्वेश्चंस के आंसर अलग-अलग फैक्ट में मिले होंगे। अगर मैं बात करता हूँ स्पेंसर की, तो ये इंग्लिश लिटरेचर के कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? एलिजाबेथन एज से। एलिजाबेथन एज का टाइम पीरियड आप मुझे कमेंट में बताइए। अगर मैं बात करूँ ऑप्शन नंबर बी यानी जॉन ड्राइडन की, तो जॉन ड्राइडन जो कि बहुत ही एक फेमस राइटर हैं, कौन सी एज के? रेस्टोरेशन एज के, और ये जाने जाते हैं अपने बहुत ही famous work all for love के लिए। आप मुझे रेस्टोरेशन एज का भी टाइम पीरियड कमेंट सेक्शन में बताइए। इससे होगा क्या कि चीज़ें आपकी रिवाइज होती जाएंगी और आपको भी चीज़ें परमानेंटली याद होती जाएंगी अगर आप कमेंट करेंगे तो। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, who is known as the first great English story teller in verse? Who is known as first great English story teller in verse? Option आपके पास Charles Lamb, John Wycliffe, John Dryden और जॉफ्री चौसर। तो जो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी जॉफ्री चौसर को first great English story teller in verse कहा जाता है, क्योंकि जॉफ्री चौसर से पहले इंग्लिश लिटरेचर में कोई भी स्टोरी टेलर नहीं था। अगर बात की जाए जॉफ्री चौसर की, तो इनको क्या कहा जाता है? मॉर्निंग स्टार ऑफ रिनेसा। अब आप मुझे बताइए कि मॉर्निंग स्टार ऑफ रिफॉर्मेशन किसे कहा जाता है। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करूं जॉन ड्राइडन की, तो जो कि बिलोंग करते हैं कौन सी एज से? रेस्टोरेशन एज से। रेस्टोरेशन एज का मतलब सेवनटीन सेंचुरी से। अगर बात की जाए जॉन ड्राइडन के फेमस वर्क की, तो उसका नाम क्या है? All for love. इसी के साथ साथ एक और जॉन ड्राइडन का फेमस वर्क है, आप मुझे उसे कमेंट में बताइए, वो मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में आपको बताया है। अगर बात की जाए जॉन वाइक्लिफ की, तो जॉन वाइक्लिफ जो कि जाने जाते हैं अपने ट्रांसलेशन के लिए। इन्होंने बाइबिल का इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया था कि इन्होंने जॉन वाइक्लिफ ने, और ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? एज ऑफ चौसर से ही जॉन वाइक्लिफ बिलोंग करते हैं। अगर बात की जाए ऑप्शन नंबर ए यानी चार्ल्स लैम्ब की, तो चार्ल्स लैम्ब की जो कि जाने जाते हैं अपने बहुत ही फेमस वर्क एसेज के लिए, और उसका नाम क्या है? एसेज ऑफ इलिया। इसी के साथ साथ चार्ल्स लैम्ब का एक और बहुत ही फेमस वर्क है जिसका नाम है ड्रीम चिल्ड्रन। ये चार्ल्स लैम्ब का एक बहुत ही फेमस वर्क है ड्रीम चिल्ड्रन। अगर बात की जाए अब जॉन वाइक्लिफ के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, जॉन ड्राइडन के बारे में बता दिया, और जॉफ्री चौसर भी हमारा हो चुका है। अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, who wrote elegy Rugby Chapel. Option है आपके पास Jane Austen, Robert Frost, Matthew Arnold और थॉमस हार्डी। इस क्वेश्चन में जाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि जैसे भी इस वीडियो का लिंक आप तक पहुंचा है आप इसे लाइक करना ना भूलें। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप हमें दे सकते हैं वो है एक लाइक को प्रेस करना, और दूसरी बात, आप इसमें बने नीचे शेयर के निशान से आप अपनी फेसबुक आईडी से इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, और साथ ही साथ आप एक व्हाट्सएप ग्रुप से भी इनको शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास शेयर करने के लिए आपके फेसबुक अकाउंट, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और भी अदर सोशल साइट्स होते हैं जिनके थ्रू आप इस चैनल को ग्रोथ कर करवा सकते हैं और आपकी रेगुलरिटी इस चैनल के माध्यम से बनी रहेगी एमसीक्यू को लगाने की। तो चलिए, और इसी के साथ साथ आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप इसे सब्सक्राइब करिए और उसके बगल में बने इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और जैसे ही आप इस बेल आइकन को दबाएंगे तो नीचे ऑल लिखा हुआ आएगा, आप उस ऑल पे क्लिक करें। उससे होगा क्या कि जैसे ही हमारी नई वीडियो आएगी तो आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर स्क्रॉल करेगी और आप उस वीडियो को दोबारा देख पाएंगे। और इससे पहले आप इसे शेयर करना ज़रूर, आप एक शेयर कीजिए, इससे हमारी भी रेगुलरिटी बनी रहेगी और मोटिवेशन का काम आपका शेयर करना करेगा। और लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें वीडियो को देखते देखते। तो चलिए फिर से जाते हैं उसी क्वेश्चन की ओर। तो जो ये रग्बी चप्पल एलिजी है ये किसने लिखी थी? आपके पास ऑप्शन है Jane Austen, Robert Frost, Matthew Arnold और थॉमस हार्डी। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी मैथ्यू अर्नोल्ड ने कौन सी एलिजी लिखी थी? रग्बी चप्पल लिखी थी। अगर बात की जाए मैथ्यू अर्नोल्ड की, तो मैथ्यू अर्नोल्ड जो कि जाने जाते हैं अपने बहुत ही फेमस वर्क टू शेक्सपियर के लिए। अब जो ये टू शेक्सपियर नाम का वर्क है ये क्या है? एक सोनेट है जो कि इन्होंने शेक्सपियर के लिए लिखा था। और मैथ्यू अर्नोल्ड कौन सी एज से बिलोंग करते हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। इसी के साथ साथ इनको द फर्स्ट मॉडर्न क्रिटिक भी बोला जाता है। इसी के साथ साथ क्रिटिक्स क्रिटिक भी मैथ्यू अर्नोल्ड को कहा गया है। और ये जाने जाते हैं अपने बहुत ही famous method touch stone method के लिए। अभी टच स्टोन मेथड को आप नेट में सर्च करिए, उसके बाद आप कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर बता सकते हैं। अगर मैं बात करूं मैथ्यू अर्नोल्ड के बारे में अदर फैक्ट की, तो मैथ्यू अर्नोल्ड को सेज राइटर भी कहा जाता है। मैथ्यू अर्नोल्ड को क्या कहा जाता है? Sage writer. और ये अपनी बहुत ही फेमस पोएम डोवर बीच के लिए भी जाने जाते हैं। और इसी के साथ साथ ये culture and anarchy, culture and anarchy. अब आप मुझे बताइए ये कल्चर एंड एनार्ची का जॉनर आप मुझे बताइए कि ये है क्या? क्या ये एक नोवेल है, क्या ये एक पोएम है, और क्या ये एक पीरियोडिकल ऐसे की सीरीज है, या ये क्या है? अब मैं बढ़ता हूँ ऑप्शन नंबर डी यानी थॉमस हार्डी की ओर। थॉमस हार्डी जो कि बहुत ही फेमस राइटर हैं, कौन सी एज के?
आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि थॉमस हार्डी कौन सी एज से बिलोंग करते हैं। अगर मैं बात करूं थॉमस हार्डी के वर्क की, तो अंडर द ग्रीनवुड ट्री नाम का इनका एक वर्क है। क्या नाम बताया मैंने? Under the Greenwood Tree. Under the Greenwood Tree नाम का इनका एक वर्क है और इसका जॉनर क्या है? ये एक नोवेल है। इसी के साथ साथ द मेयर ऑफ कास्टरब्रिज नाम का भी इनका एक वर्क है। आप मुझे द मेयर ऑफ कास्टरब्रिज का जॉनर भी कमेंट सेक्शन में बताइए। अब मैं बढ़ता हूँ ऑप्शन नंबर बी यानी रॉबर्ट फ्रॉस्ट की ओर। तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की बहुत सारी फेमस पोएम है, उनमें से आपका एक माउंटेन इंटरवल नाम का इनका एक पोएम्स का कलेक्शन है, माउंटेन इंटरवल नाम का। और जो ये पोएम का कलेक्शन है इसमें इनकी एक बहुत ही famous Breeches, B R I C H E S, Breeches नाम की पोएम को भी शामिल किया गया है। कौन से कलेक्शन में? माउंटेन इंटरवल नाम के कलेक्शन में। इसी के साथ साथ Stopping by Woods on a Snowy Evening नाम की भी इनकी एक पोएम है। क्या नाम है उसका? Stopping by Woods on a Snowy Evening. ये किसकी पोएम है आपकी? रॉबर्ट फ्रॉस्ट की। अगर मैं बात करूं जेन ऑस्टिन की, तो जेन ऑस्टिन जाने जाते हैं अपनी बहुत ही फेमस वर्क एम्मा के लिए। इसी के साथ साथ ये जाने जाते हैं अपने एक बहुत ही फेमस प्राइड एंड प्रेजुडिस के लिए। आप मुझे प्राइड एंड प्रेजुडिस का जॉनर बताइए कि ये ड्रामा है, नोवेल है या पोएम है। प्राइड एंड प्रेजुडिस की मैं बात कर रहा हूँ। अब मैं बढ़ता हूँ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, The this famous line to strive to seek and not to yield is written by whom. ये किसके द्वारा लिखी गई हैं? लाइंस क्या हैं? To strive to seek and not to yield, ये लाइंस किसके द्वारा लिखी गई हैं? ऑप्शन आपके पास S T Coleridge, P B Shelley, Tennyson and Robert Browning. तो जिसका सही आंसर है वो है टेनिसन, यानी अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन के द्वारा ये फेमस लाइन लिखी गई। और ये फेमस लाइन उनकी एक बहुत ही फेमस पोएम यूलिसिस की है। यूलिसिस अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन की एक फेमस पोएम है। इसी के साथ साथ इन्होंने ये जो पोएम लिखी थी यूलिसिस, अपने फ्रेंड की याद में लिखी थी जिसका नाम क्या था? Arthur Hallam, H A L L A M, Arthur Hallam उस फ्रेंड का नाम था। अगर हम बात करूं एस टी कॉलेज की, तो एस टी कॉलेज की जो जानी जाती हैं अपने बहुत ही फेमस वर्क कुबला खान के लिए। कुबला खान का जॉनर क्या है आप मुझे बताइए। इसी के साथ साथ the Rime of the Ancient Mariner और उसके साथ साथ डिजेक्शन एंड ओड नाम के भी इनके बहुत ही फेमस वर्क हैं। अगर बात की जाए एस टी कॉलेज की, तो एस टी कॉलेज का जो डिजेक्शन एंड ओड है इसका भी आप मुझे जॉनर कमेंट सेक्शन में बताइए। जितने भी क्वेश्चंस आपसे वीडियो के दौरान पूछे जा रहे हैं इन सभी क्वेश्चन के जवाब आपको प्रीवियस वीडियो में ज़रूर मिलेंगे, इसलिए ज़रूरी है कि आप पुरानी वीडियोज़ को भी ऑनलाइन जाके देखें। अब मैं बात करता हूँ ऑप्शन नंबर बी यानी PB शैली की। तो PB शैली जो कि जाने जाते हैं अपनी बहुत ही फेमस वर्क को ode to the West Wind के लिए, इसी के साथ साथ to a Skylark, S K Y L A R K, to a Skylark नाम की भी इनकी एक पोएम है। और ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं PB शैली, कमेंट सेक्शन में आप मुझे इसका भी आंसर दीजिए। बस मैं आपको बता देता हूँ कि ये एटीन सेंचुरी से बिलोंग करते हैं। अब आप मुझे एज का नाम टाइप करके लिखिए।
अगर हम बात करूँ रॉबर्ट ब्राउनिंग की, तो इनको रॉबर्ट ब्राउनिंग को मास्टर ऑफ डैश बोला जाता है। मास्टर ऑफ डैश, आप इसे पूरा करिए कि रॉबर्ट ब्राउनिंग को मास्टर ऑफ क्या बोला जाता है। रॉबर्ट ब्राउनिंग जो कि जाने जाते हैं माई लास्ट डचेस के लिए, और मैन एंड वुमेन भी इनका एक बहुत ही फेमस वर्क है। आप मुझे माई लास्ट डचेस का जॉनर भी आप मुझे बताइए, और रॉबर्ट ब्राउनिंग कौन सी इससे बिलोंग करते हैं ये भी आप कमेंट सेक्शन में बताइए। मुझे आपके आंसर का इंतजार रहेगा। इसी के साथ साथ एजोलैंडो, एजोलैंडो नाम की भी इनकी एक बहुत ही फेमस पोएम है, एजोलैंडो नाम की, किसकी? रॉबर्ट ब्राउनिंग की। तो चलिए लर्नर्स, आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अदर ऑप्शंस और क्वेश्चन के साथ। तब तक आप मोटिवेशन बनाए रखें, शेयर करिए इस वीडियो को जितना आपसे हो सकता है, और इस लाइक के बटन को प्रेस करना मत भूलिए जाते जाते। Thank you.